अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नायज़ बिहारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल या फिर आप मुझे कनेक्ट साउथ एशिया टीवी के वेब चैनल पर मुझे देख सकते हैं। आ, आज पाकिस्तान जिस सूरत हाल से गुजर रहा है वो एक सिचुएशन हम जो 2011 से देखते हुए आ रहे हैं। इमरान खान साहब जब पॉलिटिक्स में जब एक्टिव हुए हैं 2011 से पहले कोई उनको जानता भी नहीं था ज़्यादातर। आप ज़ाहिर सी बात है कि उनको एक समझते थे कि हाँ जी उन्होंने छोटी सी पार्टी उन्होंने बनाई हुई है, कभी जमात इस्लामी के साथ कभी वो खड़े हो जाते थे, कभी किसी और के साथ खड़े हो जाते थे। आ, लेकिन उन्होंने अपनी पॉलिटिकल पार्टी उन्होंने बनाई। 2011 के बाद उनको फिर सपोर्ट भी उनको मिली, चाहे वो जिसके ने भी दिया आईएसआई के जो लोग थे या जो भी था, उसमें सब चीज़ें मौजूद हैं हमारे सामने। 2018 में उनकी हुकूमत उनकी आती है। दो पॉलिटिकल पार्टी जो सिस्टम जो होता है P M L N P P P, उसमें एक नए पीटीआई का इजाफा होता है। आज अगर हम बात अगर हम करते हैं कि आप ये जो धरने की जो सूरत हाल जो कि है और ये जो इस तरीके से जो एक एजिटेशन में यानी कि पूरा कंट्री जो कि है, इसको हम किस तरीके से सॉल्व इसको कर सकते हैं इसको। इमरान खान साहब 2011 से यही उनकी पॉलिटिक्स उनकी रही है कि मैं नहीं मानूंगा, मेरे अलावा बाकी सारे के सारे गद्दार हैं, बाकी सारे के सारे चोर हैं, बाकी सारे के सारे झूठे हैं, I am the only one who can change this country. आज इस्टेब्लिशमेंट भी उनके साथ नहीं है, वो इस्टेब्लिशमेंट को भी अपने तरीके से लेकर चलना चाहते हैं, वो आला अहदेदारों पर मतलब है कि आला जो पोजीशंस जो के हैं उस पर भी वो चाहते हैं कि उनके अपने बंदे बैठें। उसके अलावा इलेक्शन कमिश्नर को भी वो चेंज करना चाहते हैं। इन सब हालात में वैसे भी छः महीने हमारे पास रह चुके हैं इलेक्शन को, अब इलेक्शन दो महीने पहले भी हो सकते हैं, दो महीने के बाद भी हो सकते हैं। अगर आप यहाँ पे तीन महीने पहले भी अगर आप इलेक्शन कर देते तो तब भी कोई इतना कोई बड़ा कोई मुज़ाहिका नहीं हो जाएगा या फिर कोई ऐसी कोई चीज़ नहीं हो जाएगी कोई। नो डाउट इमरान खान साहब की भी पॉपुलैरिटी अभी है, लेकिन हमें इस चीज़ को हमें ख्याल रखना चाहिए कि इमरान खान साहब मार्च से एक तरीके से अपनी इलेक्शन कंपेन रन कर रहे हैं। मार्च में उन्होंने असेंबली उन्होंने तोड़ दी थी और उन्होंने मुल्क में फौरी तौर पर इंतखाबात उन्होंने कहे थे। उसके बाद से अब तक वो एक इलेक्शन कंपेन चल रहे हैं। वो एक जिस तरह इलेक्शन कंपेन और क्रिकेट के ज़माने में कहते हैं ना कि वो फ्रंट फुट पे आगे खेलना, वो मुसलसल उसी तरीके से खेल रहे हैं वो। लेकिन उसके बरक्स जो कि दूसरी जमातें जो कहें, जो कभी खाली गवर्नमेंट में भी हैं, जो कहें, वो बैक फुट पे खेल रही हैं। इलेक्शन जब कॉल जब होते हैं तो जाहिर सी बात है कि तमाम के तमाम जमातें जो कहें वो फ्रंट फुट पे आगे खेलेंगी, वो तमाम के तमाम जमातें अपनी इलेक्शन कैंपेन्स रन करेंगी। तो आप ऐसा नहीं कह सकते कि जी दो तिहाई अक्सरियत से यानी कि क्या कहते हैं कि इमरान खान साहब दोबारा से आ जाएंगे, जिस तरीके से भी ज़मनी इंतखाबात के इलेक्शन हो रहे हैं। एक चीज़ आप याद रखें, ज़मनी इंतखाबात के इलेक्शंस अभी भी उन्हीं इलेक्शन कमिश्नर और उसी इलेक्शन कमीशन के ज़ेर असर हो रहा है जिसके बारे में इमरान खान साहब कहते हैं कि ये पीएमएलएन के एजेंट्स हैं। तो अगर जनरल इलेक्शन के नताइज अगर कुछ और अगर होते हैं तो इमरान खान साहब के पास कोई बात नहीं होगी कहने की। अगर वो ज़मनी इंतखाबात के इलेक्शन को मांग रहे हैं, मान रहे हैं, उसको एक्सेप्ट उसको कर रहे हैं, तो he has to accept the result of the general elections.
आज हम ये बात देख सकते हैं कि देखिए इन्होंने एक धरना दिया हुआ है। आप इसे मुज़ाकरात के ज़रिए टाइम बाय करें। इमरान खान साहब की, की पॉलिटिक्स को भी आप अगर देखते हैं आईएसआई के साथ जो जिस तरीके से उन्होंने लूज लैंग्वेज उन्होंने यूज़ उन्होंने करी है, ये सारी की सारी चीज़ें अगर वो गवर्नमेंट में अगर आ भी अगर जाते हैं तो उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होंगी कि आपको मतलब गवर्नमेंट में आके आपके पास ऑलरेडी पंजाब की गवर्नमेंट है, आपके पास ऑलरेडी केपीके की गवर्नमेंट है। We they all are fighting just for the one seat which is the federal like prime minister seat. Imran Khan साहब अगर प्राइम मिनिस्टर बन भी जाते हैं तो इदारों के साथ उनको काम करना, पीटीआई किस लिए किस लिए पूरा जोर लगा रही है? हुकूमत में आने के लिए ना। वो हुकूमत में अगर आ भी अगर जाते हैं तो इस तरीके से इदारों के साथ जो उनके साथ जो चीज़ें हो रही हैं उसको वो किस तरीके से सही करेंगे। उन्होंने अमेरिका को जो कुछ बोला, उन्होंने इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के बारे में जो कुछ बातें करी, वो उसको किस तरीके से सही उसको करेंगे। ये बहुत सारी बातें हैं। और आप जब कॉपरेट आप नहीं कर रहे हैं, आप जब कॉपरेट आप नहीं कर रहे हैं किसी को भी, तो आपको क्यों कॉपरेट किया जाएगा? ऐसा नहीं हो सकता कि आप बोलें कि देखिए मैं तो दो तिहाई अक्सरियत में जीत जाऊंगा और फिर मुझे किसी इत्तेहादी की मुझे ज़रूरत नहीं होगी, ना मुझे अपोजिशन की मुझे ज़रूरत मुझे होगी। आपको ज़रूरत आपको होगी और वो सब चीज़ें आपको करवा कर आपको दी जाती थी। और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स, पचहत्तर साल पॉलिटिक्स अगर हम देखते हैं तो तमाम की तमाम हुकूमतें इसी वजह से टूटी हैं कि इत्तेहादी हुकूमतें उनके साथ होती थी, ठीक है, या फिर उनको शामिल किया जाता था, जो कुछ भी होता था। इन सब सूरत हाल में ये हमारे लिए इस बात को हमें तो देखना होगा कि पाकिस्तान के जो आगे के जो हालात जो के हैं, चाहे वो तीन महीने पहले इलेक्शन हो या चाहे दो महीने पहले इलेक्शन हो, वो वैसे के वैसे ही रहेंगे। हमें अपनी पॉलिटिक्स को चेंज करना होगा, इमरान खान साहब को अपनी थिंकिंग को, अपनी अप्रोच को चेंज करना होगा और उसके बाद ही आप कोई सही मायने में कोई पाकिस्तान में तब्दीली ले आ सकते हैं। वरना मुझे जो नज़र आ रहा है कि इमरान खान, ये इलेक्शन तो होंगे मगर इमरान खान साहब के बगैर होंगे। ख्याल रखिएगा अपना, देखते रहिए कनेक्ट साउथ एशिया टीवी। अपने होस्ट उमैर अज़ीज़ बिहारी को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।